नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल बैट वर्ड में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं दा ग्रेट फिल्म स्टार शुशांत सिंग राजपूत के बारे में शुशांत सिंग राजपूत जिनकी लाइफ तो बहुत ही छोटी रही दोस्तों वो बड़ी जल्दी हमें छोड़ कर इस दुनिया को छोड़ कर इस दुनिया से चले गए लेकिन इतनी छोटी सी लाइफ में इतनी सकसिस पाना कोई आसान बात नहीं है तो आज इस वीडियो में हम उनके लाइफ की कुछ अच्छे कुछ अच्छे मूँमेंट्स को आपसे शेयर करेंगे उनकी फैमिली के बारे में, उनके करियर के बारे में, उनकी लाइफ के अचीवमेंट्स के बारे में हम आपसे बात करेंगे So let's study शुशाम्त सिंग राजपूत एक भार्दिय अभनेता थे राजपूत ने अपने करियर की शुरुवाट टेलिवीजन धारवाहिकों से की उनका पहला शो स्टार प्लस का रोमैंटिक ड्रामा किस देश में है मेरा दिल 2008 का था उसके बाद जी टीवी के लोगप्रिय शो पवि पीके डिटेक्टिव व्योम केश बक्षी में काम किया 2016 की फिल्म एमें थोनी दो अन्टोल स्टोरी में उन्होंने महिंदर सिंग धोनी की मुख भूमिका निभाई उनके लिए उस काम के लिए उन्हें बहुत ही अत्यधिक सराहा गया और बहुत ही पसंद किया गया अभिन इसके अलावा वे विभिन कारिक्रमों जैसे सुशान्त फॉर एजुकेशन में भी सक्रिये रहा करते थे इसके अलावा वे कुछ प्रद्यकी कंपनियों के भी संस्थापक थे हम उनके प्रारभिक जीवन की बात करें तो उनका जन्म पत्ना में कृष्ण कुमार सिंग और उशा सिंग के घर पर हुआ था उनका पैत्रिक घर पत्ना जिले में है उनकी बहनों में एक मितु सिंग राजिस्तरिये क्रिकेटर है इनकी मा के मौत के बाद पूरा परिवार पूर गया था और पटना से दिल्ली तक बस गया था उन्हों ने अपनी स्कूली सिक्षा पटना के सेंट करेंस हाई स्कूल तथा दिल्ली से कुचाली हंसराज मौडल स्कूल से ग्रहन की इसके अनुसार 2003 में उन्होंने दिल्ली प्रोधिदिकी की विश्य विद्याले की प्रवेश परिक्षा में सात्वा स्थान प्राप्त किया और वो काफी होनहार रहे और अभियांत्रिकी में इसनातक की डिग्री उन्होंने इसमें दाखिला लिया वे भौतिक एवं रास्ट्री ओलंपियार के विजेता भी रह चुके हैं तथा उन्होंने भारती खानी विंद्या पेट विश्विदाले समेत कुली 11 इंजिनिरिंग प्रवेश परिक्षाएं पास की वो काफी होनहार तथा अवल दर्जे के स्टूडेंट रहे थीएटर और नित्य में शामिल होने के कारण उनके पास अध्यन के लिए कम समय बचता था जिसकी वज़े से उनकी पढ़ाई में कुछ रुकावटें आने लगी उन्होंने विश्व इद्याले छोड़ दिया अभिने में अपना करियर बनाने के लिए उन्होंने इंजिनिरिंग की पढ़ाई के चार वर्ष के कोर्ष के में से सिर्फ तीन वर्ष पूरे करके उसे छोड़ दिया विश्व इद्याले में छातर रहते हुए उन्होंने श्यामक दावर की नृति शाला में दाखिला लिया डांसिंग क्लासे जॉइन करने के बाद सहपाटी अभिने में रुच रखते थे तथा वे बेरी जौन की नाटक की कक्षाओं में भी सामिल होते थे यही से शुषान्त के मन में अभिने में करियर बनाने का विचार आया अगर हम उनकी बसना लाइफ की बात करें तो सुषान्त राजपूत 6 साल के लिए अपनी पवित्र रिष्टा की सह कलाकारा मींस की को एक्ट्रस अंकीता लोकंडे के साथ प्रचारित रिष्टे में थे 2016 में वो दोनों अलग हो गए शुषान्त सिंग राजपूत एक उभरते हुए कलाकार थे तथा अपने छोटे से जीवन में अपना नाम दर्च करा दिया दोस्तों आज हो हमारे बीच नहीं है लेकिन हमेशा हम उन्हें इसी तरीके से याद करते रहेंगे और उनका सम्मान करते रहेंगे तो चलिए दोस्तों ईश्वर से दूआ करें कि ईश्वर उनकी आत्मा को शानती दे करें करें